नमस्ते। आज चर्चा करेंगे सायन और निरयन राशि पद्धति की। ये संकल्पना अन्य संकल्पनाओं पर आधारित है। वे है नक्षत्र, सम्पात और अयन बिंदु और अयन चलन यानी प्रेसेशन। आज हम जानते हैं कि पृथ्वी सूरज का चक्कर लगाती है। प्राचीन खगोल शास्त्र में पृथ्वी को केंद्र मानकर सूरज, चंद्रमा और बाकी सभी ग्रह उसके चक्कर लगा रहे हैं ऐसा माना गया है। ये डायल चंद्रमा और सूरज के भ्रमण पथ को दर्शाएगा। इसे क्रांति वृत्त या एक्लिप्टिक भी कहते हैं। इस डायल पर 27 नक्षत्रों के नाम लिखे हैं। सूरज की तरह चाँद भी पृथ्वी के चक्कर लगाता है। सूरज और चंद्रमा का पथ आसमान में लगभग साथ साथ है। प्राचीन भारतीय खगोलशास्त्र नक्षत्र पद्धति पर आधारित था। नक्षत्रों के बारे में हमने इसके पहले चर्चा की है। ग्रहों को दर्शाने के लिए नक्षत्रों का संदर्भ लेते थे। वैदिक काल से पूर्व वार का क्रम नहीं था, जैसे रविवार, सोमवार, मंगलवार। इसके स्थान पर नक्षत्र दिवस ये शब्द का प्रचलन था। जिस दिन चंद्रमा जिस नक्षत्र में होता था, उसी दिन का नाम उसी नक्षत्र के आधार पर होता था। जैसे तिष्य या पुष्य नक्षत्र में हो तो तिष्य दिवस, मघा नक्षत्र में हो तो मघा दिवस, ऐसे। जैसा कि आप जानते हैं, चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग 27 दिन और कुछ घंटों में पूरा करता है। इसी कारण 27 विभागों में इस पद को बांटा गया। लेकिन सवाल यह है कि वृत्त में बसे हुए नक्षत्रों की गिनती करने के लिए शुरुआत कहाँ से करें? इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए समझते हैं सम्पात बिंदु और अयन बिंदु क्या है। छोटी पृथ्वी को हटाकर ये बड़ी पृथ्वी रखते हैं। ये काल्पनिक रेखा विषुववृत्त है और ये प्रतल विषुवत प्रतल यानी इक्वेटोरियल प्लेन। पृथ्वी की काल्पनिक धुरी लगभग 23.5 अंश झुकी हुई है। इसी झुकाव के कारण सूर्यपथ या क्रांति पथ पृथ्वी के साथ 23.5 अंश का झुकाव बनाए रखता है। मॉडल को थोड़ा टेढ़ा रखते हैं। अब पृथ्वी सीधी है और क्रांतिवृत्त टेढ़ा। क्रांतिवृत्त विषुवत प्रतल को दो बिंदुओं पर काटता है। जिस बिंदु से सूरज उत्तरी गोलार्ध में प्रवेश करता है उसे वसंत संपात बिंदु कहते हैं, यानी वर्नल इक्विनॉक्स।
इस बिंदु से सूरज का दक्षिणायन शुरू होता है। जिस बिंदु से सूरज दक्षिणी गोलार्ध में प्रवेश करता है, उसे शरद सम्पात बिंदु कहते हैं, यानी ऑटम इक्विनॉक्स। और इस बिंदु से उत्तरायण। इन्हीं चारों बिंदुओं में से किसी एक को संदर्भ मानकर प्राचीन काल में प्रथम नक्षत्र का निर्धारण होता था। सम्पात बिंदु या अयन बिंदु के पास जो नक्षत्र है, उसी को प्रथम नक्षत्र कहते थे। साल 285 में नक्षत्र और सम्पात बिंदुओं की क्या स्थिति थी, ये देखते हैं। अश्विनी नक्षत्र के प्रथम बिंदु से सूरज उत्तरी गोलार्ध में प्रवेश करता था। चित्रा नक्षत्र के मध्य बिंदु से दक्षिणी गोलार्ध में। पुनर्वसु नक्षत्र के चतुर्थ चरण में प्रवेश करते ही दक्षिणायन की शुरुआत होती थी और उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के द्वितीय चरण में उत्तरायण शुरू होता था। सम्पात और अयन बिंदु में कोणात्मक अंतर 90 अंश होता है। अगर बसंत सम्पात कृतिका नक्षत्र में है तो ये प्रथम नक्षत्र हुआ। अगर अश्विनी नक्षत्र में है तो ये प्रथम नक्षत्र हुआ। लेकिन प्राचीन काल से अब तक इन्हीं सम्पात बिंदुओं की नक्षत्रीय स्थिति बदलती रही। इसलिए भिन्न कालों में प्रथम नक्षत्र अलग अलग रहे। इसकी वजह थी अयन चलन। विषुवत प्रतल को काटे जाने वाले सांपत्तिक बिंदु विपरीत दिशा में खिसक रहे हैं या पीछे हट रहे हैं। इसे सम्पात का पिछड़ना यानी प्रेसेशन ऑफ़ इक्विनॉक्स कहते हैं। ये पिछड़ाव बहुत ही धीमी गति से होता है। पूरा चक्कर लगभग छब्बीस हजार साल में पूरा होता है। किसी भी समय मूल सांपत्तिक बिंदु से पिछड़े हुए सांपत्तिक बिंदु का कोण अयनांश कहलाता है। वर्तमान में यही अयनांश लगभग 24 डिग्री है। ये मूल बिंदु का स्थान क्या है, ये थोड़ा आगे जानेंगे। अब बात करते हैं राशियों की। वैदिक तथा महाभारत काल तक भारतीय खगोल शास्त्र में राशियाँ नहीं थी। कहते हैं राशियों की संकल्पना किसी अन्य सभ्यता से आई। राशियों के आने से भचक्र को 30-30 अंश के विभाग में बांटा गया। 12 राशि के 12 भाग और नक्षत्र बने राशि के उपविभाग। इन्हीं 27 नक्षत्रों को 108 भागों में बांटा गया। हर एक भाग को एक चरण कहते हैं। एक नक्षत्र में चार चरण और एक राशि में सवा दो नक्षत्र यानी नौ चरण। इसी प्रकार अश्विनी नक्षत्र से शुरुआत करके नक्षत्रों का समायोजन राशियों में किया गया। इन्हीं राशियों को निरयन राशि कहते हैं।
अचल सम्पात पर आधारित यह पद्धति के अनुसार पृथ्वी द्वारा सूरज की परिक्रमा पूरे 360 अंश करने की कल्पना की गई है। ये नक्षत्र अचल है, वैसे ये राशियों के विभाग भी अचल है। अब जानते हैं सायन राशि के बारे में। अभी नक्षत्र डायल को ढक लेते हैं और 12 राशियों से अंकित अलग डायल को रखते हैं। ये बसंत सम्पात बिंदु है। सायन राशियों में प्रथम राशि मेषी है, लेकिन इसका शुरुआती बिंदु कोई नक्षत्र नहीं, बल्कि बसंत सम्पात बिंदु है। सायन राशियों के भी बारह भाग है और नाम भी वही है जो निरयन राशि के है, खाली शुरुआती बिंदु अलग अलग। बसंत सम्पात बिंदु से मेष राशि की शुरुआत होती है और वहीं पर मीन राशि का अंत। बसंत सम्पात बिंदु अयन चलन या प्रेसेशन की वजह से हर बहत्तर साल में एक अंश खिसकता है। मेष राशि का प्रथम बिंदु भी इसके साथ खिसकेगा। इसके विपरीत निरयन राशि के स्थान में कोई बदलाव नहीं आएगा, क्योंकि नक्षत्र अचल है और निरयन राशि का प्रथम बिंदु अश्विनी नक्षत्र है। सायन पद्धति के अनुसार चल सम्पात के कारण पृथ्वी सूरज की परिक्रमा पूरी नहीं करती। 20 मिनट पहले ही ये बिंदु पर सूरज पहुँच जाता है। ट्रॉपिकल ईयर के वीडियो में इसके बारे में विस्तृत चर्चा हुई थी। इस राशि का जो भी नक्षत्र विस्तार आज है, वो कल नहीं होगा। डायल की दूसरी बाजू ग्रेगोरियन कैलेंडर से अंकित है। सायन राशि और ये कैलेंडर हमेशा साथ चलता है। साल 285 में दोनों की स्थिति क्या थी, ये देखते हैं। दोनों पद्धतियों में शुरुआत बसंत सम्पात बिंदु से थी। उस समय सायन और निरयन पद्धति का प्रारंभ बिंदु एक ही था। दोनों के लिए मेष राशि का प्रथम बिंदु अश्विनी नक्षत्र के प्रथम चरण की शुरुआत पर था। आज क्या स्थिति है, ये देखते हैं। तब से अयन चलन के कारण सायन मेष राशि खिसक रही है, बहत्तर साल में एक अंश इस गति से। अभी अंतर लगभग 24 अंश है। इसे ही अयनांश कहते हैं। आशा करता हूँ कि सायन और निरयन राशि क्या है, इसका भौगोलिक स्पष्टीकरण दे पाया। धन्यवाद।